हेलो दोस्तों, मैं आप लोग मेरी वीडियोस देखते हो, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट नहीं करते हो, उसके लिए थोड़ा अफसोस है, पर देख लेते हो मेरे तीन सौ, चार सौ जितने भी फ्रेंड्स हैं, उसमें डेढ़ सौ तक लोग कम से कम देख ही लेते हैं तो डेढ़ सौ भी बहुत होते हैं मेरे एक अकेले इंसान के लिए। और देखने के बाद वैसे आप लोग रिप्लाई कर दें तो अच्छा लगे मुझे कि आपको मेरी बातें कैसे लगती हैं। और मैं अपनी बातें यूट्यूब पर भी डालती हूँ, उस पर भी कमेंट आ ही जाता है एक दो कोई ना कोई, क्योंकि मैंने वैसे भी उसमें रिस्ट्रिक्ट कर रखे हैं कमेंट, क्योंकि आलतू फालतू कमेंट बहुत करते हैं लोग तो औरों से सीख लेकर मैंने कमेंट रिस्ट्रिक्ट कर रखे हैं कि कोई ऐसे आलतू फालतू कमेंट ना आए। तो बाकी देखने वाले तो खैर हैं, देख लेते हैं लोग, उसमें भी पाँच सौ छः सौ और छोटी मोटी वीडियोज़ जो होती हैं, मेरी बातें हैं तो वो पचास साठ लोग देख ही लेते हैं, कम से कम। ज़्यादा तो वो बढ़ ही जाएगा अभी, क्योंकि मैं हैशटैग तो यूज़ करती हूँ, बट इतना नहीं हो पा रहा वो हैशटैग से भी पब्लिक नहीं हो पा रहा है, पता नहीं कौन सी लिस्ट में है मेरा, कैटेगरी में है अभी चैनल। तो देखते हैं धीरे धीरे अभी तीन साल में इतना बीस तीस हज़ार लोग तो देख ही चुके, बीस हज़ार लोग तो देख ही चुके हैं, तो आगे कितना दे, लोग देख पाते हैं वो मुझे आगे आने वाले सालों में पता चलेगा। खैर मैं बात बता बात बताती हूँ आपको अपनी, मैं अपनी लाइफ एक्सपीरियंस बताती हूँ, बताती रहती हूँ आपको। तो आज का मेरा टॉपिक है घर के ही लोग हैं आज का भी। देखो मैं अपने घर की बातें इसलिए बताती हूँ कि मुझे जो घर में एक्सपीरियंस होता है वो हर बाहर बाहर के लोगों के घर में भी वही होता है और होता ये हमें कंफर्म है, हम सबको कंफर्म है। जो आपके घर में होता है वो हमारे घर में भी होता है और जो हमारे घर में होता है वो आपके घर में भी होता है। तो वो मैं कंफर्म हूँ इस बारे में और आप भी कंफर्म होंगे। तो मैं ना, जैसे हमारे घर में लड़कियाँ हैं, बेटियाँ हैं, नंदें हैं और भाभियाँ हैं, तो इन सब की अनबन चलती रहती है, हर जगह होती है, हमारे घर में भी होती है, होती थी। तो बताऊँ उनका मैं अगर पॉइंट ऑफ व्यू बताऊँ तो नंदों का ऐसा है कि भाभियाँ बड़ी हैं तो भाभी आ, के साथ ज़्यादा बोलना नहीं है, बहस नहीं करनी और उनको पूरी रिस्पेक्ट देनी है, उनके साथ बना के रखनी है। मतलब ऐसे होता है, हर जगह ऐसे होना चाहिए। और बट नंदों सॉरी भाभियों का क्या पर्सपेक्टिव है कि नंदों को दबा के रखना है और उनको मायके नहीं आने देना ज़्यादा, या उनको मायके से उनको वो रिस्पेक्ट देनी ही नहीं है, वरना ये मायके की हो जाएंगी, मायके की सारा खर्च वर्च करवाएंगी। मतलब इस तरह का पर्सपेक्टिव बन रहा है उनका। क्योंकि मैं रह रही हूँ ना तो मुझे पता चल रहा है कि मेरी तो अभी शादी नहीं हुई है, बट ये पर्सपेक्टिव देखकर मुझे चौंक हो गया कि चौंक गई मैं कि मतलब जो नंदे, जो बेटियाँ अपनी मम्मी पापा के साथ घर बनाती हैं, उनके साथ तो पूरा घर को बचपन से लेके शादी तक, जब तक उनकी शादी होती है, पूरा सजो कर रखती हैं। घर की एक छोटी सी चीज़, एक माचिस की तिली से लेकर घर का बड़ा आंगन तक सजा के रखती हैं। उन लड़कियों को भाभी के आने के बाद उन लड़कियों को भाभी के आने के बाद भाभियाँ दबा देती हैं। तो ये देखकर मुझे अफसोस होता है कि ऐसे हर जगह होता है, होता ही है, सुनाई देता, पता। तो उन नंदों को भाभियाँ दबा तो इस तरह से एक दूसरे को दबा के रखना अपने पर्सनल फ़ायदे के लिए, पर्सनल फ़ायदा यानी कि मेरी, मेरा मान सम्मान ज़्यादा होगा, वो मुझे बहुत ही थर्ड क्लास आइडिया लगता है इन भाभियों का। और मैं किसी का नाम नहीं ले रही हूँ, सारी लड़कियाँ ही ऐसी हैं जो हमारे घर पे आई हैं। हाँ जो हमारे घर से लड़कियाँ गई हैं वो साथ सीधी सादी लड़कियाँ रही हैं। यहाँ भी उन्होंने काम किया है, मम्मी पापा के साथ हेल्प करी है, पढ़ाई भी करी है और ससुराल में जाके भी वही कर रही हैं। और बल्कि इसके लिए वो ताने भी सुन रही हैं, ससुराल में भी ताने सुन रही हैं। मायके में तो चलो मम्मी पापा की सुनते ही सुनते थे, लेकिन ससुराल में भी ताने सुन रही हैं, जो सोचकर मुझे बहुत दुख होता है। इसीलिए मैं भी अपनी शादी में लेट कर रही हूँ कि पता नहीं मेरे को कैसा घर मिलता है। यहाँ से तो मम्मी पापा के ताने सुने ही सुने हैं, भा, भाई बहनों के साथ लड़ाई झगड़ा किया ही किया है, वो तो प्यार मोहब्बत में किया ही किया है, लेकिन जहाँ हम जा रहे हैं वहाँ तो नहीं करना चाहिए ना, ऐसा होना चाहिए ऐसा। और अगर हो गया तो हम फिर हम अपने आप को कैसे हैंडल करेंगे। अभी तो हमारी जॉब भी नहीं लगी है, सरकार ने ऐसी जॉबें भी नहीं दी है हमें। तो ये सोचकर मैं थोड़ा टेंस हो जाती हूँ कि अगर मेरे को भी कुछ ऐसा मिल गया तो कैसे घर चलेगा हमारा, या मतलब मम्मी पापा को अच्छा लगेगा कि हमने अपने बच्चे इसीलिए पढ़ाए थे या इसीलिए इनसे सारे गुण सिखाए थे इनको कि ऐसे नहीं ऐसे होता है, अगर इनको बाद में शादी के बाद ऐसा घर मिल जाए। तो मैं इसीलिए लेट कर रही हूँ और मेरे घर वाले इसीलिए सोचते हैं कि ये पता नहीं क्या सोच के रखा है इसने जो ये लेट कर रही है। तो मतलब इतनी सारी बातें दिमाग में रहती हैं घर आपके मायके से लेके ससुराल तक की, और तब आपको एक बड़ा डिसीजन लेना पड़ता है शादी का, जो बहुत अहम रख, रखता है आपकी ज़िंदगी में। उसको अगर उसमें कहीं गड़बड़ हो गई तो सारी ज़िंदगी आपको रोना पड़ेगा और कुछ नहीं होगा। तो ऐसे ऐसे जो डिसीजन लेने पड़ते हैं वो सोच समझ के लेने पड़ते हैं कि आपको मायके से ही आपने जो उम्मीद रखी थी कि भाई भाभी का ऐसा रहेगा रिश्ता और ननद भाभी का रिश्ता ऐसा रहेगा या सासू भाभी का ऐसा रिश्ता रहेगा, मम्मी के साथ आपका ऐसे रिश्ता रहेगा, वो बाद में जाके गड़बड़ा जाता है। उसमें अगर आप ज़रा सा भी आपने समझदारी से कदम नहीं उठाया तो सारी नैया आपके पानी में डूब जाएगी। तो ऐसे डिसीजन लेने में बहुत सोच समझ के काम करना पड़ता है। आपको भी कह रही हूँ जो सुन रहे हैं, मुझे पता है मेरी लिस्ट में कितनी लड़कियाँ हैं जो मेरी बहनें हैं, अभी इनकी शादियाँ नहीं हुई हैं, तो बहनें या फ्रेंड्स हैं जो जिनकी शादियाँ नहीं हुई हैं, तो मुझे उनके लिए भी यही कहना था कि ध्यान से डिसीजन लेना, क्योंकि अब मायके में तो आप अपना समझ के सब कुछ करते हो, लेकिन ससुराल में आपको अपना अधिकार दिन लेने में बहुत टाइम लगता है, बहुत समय लगता है और मायके से ही अगर आपके साथ कुछ ऐसी अप्रिय घटनाएँ हो चुकी हों जो नहीं होनी चाहिए थी और ससुराल में भी अगर वह वही घटनाएँ हों तो ये घरेलू हिंसा का रूप ले लेती हैं और फिर आपका जीना दुर्लभ हो जाता है। आपको जीने की उम्मीद ही नहीं मिलती है। तो ऐसे डिसीज़न लेने में जल्दबाजी ना करें ध्यान से और धीरज से निर्णय लें और अपना भविष्य बनाने की सोचें। सबसे पहले अपना पॉकेट मनी निकालने की सोचें, जहाँ से आपका किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। तो जॉब के लिए सोचें, मैं भी वही कर रही हूँ। जॉब के लिए जो मुझे अच्छा मीडियम लग रहा है, जो मुझे चाहिए कि मुझे मिल जाएगा, मैं उसी मीडियम की ओर मेहनत कर रही हूँ, संघर्ष कर रही हूँ और भगवान ने चाहा तो वो मेरी मेहनत का रंग लाएगी एक दिन और मैं तब जाकर अपनी शादी का निर्णय लूँगी। या उससे पहले भी ले लिया तो इस, क्या कहते हैं, कमाने का जो काम है, अपनी पॉकेट मनी खुद कमाने का, वो तो मैं छोड़ूँगी नहीं। वो तो मैं ज़रूर करूँगी पूरा और उस पर पूरा फोकस रहेगा मेरा, जब तक मम्मी है साथ में, मम्मी का आशीर्वाद साथ में है, मैं पूरा कोशिश करूँगी उसमें। तो आगे भी ऐसे अच्छी अच्छी बातें बताती रहूँगी आपको, तभी आज के लिए इतना ही, क्योंकि इसका स्पेस बहुत कम है मेरे फ़ोन का और ये बार बार स्पेस फुल स्टोरेज बता रहा है। तो अभी के लिए इतना ही, आगे मैं और बताऊँगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।